दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि फ़ोन की गैलरी की जो फोटोज़ हैं, इन्हें दोस्तों Google photos के अंदर कैसे सेव करना है। आपको बता दूं, अगर आप अपने फ़ोटोज़ को Google photos के अंदर सेव कर देते हैं तो आपकी जो फ़ोटो है ना दोस्तों, वो लाइफ टाइम के लिए यहाँ पर सेव हो जाता है। जिसके बाद आपका फ़ोन चाहे फॉर्मेट हो जाए, टूट जाए, फूट जाए, कुछ भी हो जाएगा, आपकी जो फोटोज़ है, जो Google photos के अंदर आपने सेव किया है, वो आसानी से दोस्तों आप किसी भी फ़ोन के अंदर निकाल सकते हैं, समझ रहे हो। तो इसीलिए Google photos के अंदर फोटोज़ को सेव करना बहुत ही सेफ है। इसके लिए दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के अंदर दो तरीका बताऊंगा। इन दोनों तरीकों से आसानी से आप अपने फ़ोन की गैलरी की जो फोटोज़ हैं, इन्हें दोस्तों इस Google photos के अंदर सेव कर सकते हैं। तो उसके लिए बस आपको करना क्या होगा, इस वीडियो को लाइक करना है एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहना है। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने फ़ोन की गैलरी की जो फोटोज़ हैं, इन्हें दोस्तों Google photos के अंदर आप सेव करेंगे, ठीक है। दो नए तरीके बताऊंगा जिसे अगर आप सीख गए तो आसानी से दोस्तों आप कोई भी फोटोज़ को Google photos के अंदर सेव कर पाएंगे। इसमें सेव करने का फ़ायदा ये होता है कि आपका जो फोटो है वो लाइफ टाइम के लिए सेव हो जाता है, समझ रहे हो। उसे आप कभी भी किसी भी फ़ोन के अंदर निकाल सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, जो सबसे पहला तरीका है वो आप देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका बताऊँगा, ठीक है। जिसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, Google photos ऐप को ओपन कर लेना है। वैसे तो सभी फ़ोन के अंदर दोस्तों आपको ये Google photos ऐप देखने को मिल जाएगा। इन केस अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आप डायरेक्टली दोस्तों गूगल प्ले स्टोर से भी इस फोटोज़ ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। वैसे तो 100% मैं बोलूँगा सभी फ़ोन के अंदर ये Google photos मिल जाएगा, ठीक है। अब इसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या होगा, ये जो आपका प्रोफाइल दिया हुआ है ना, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना एक ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। कौन से ईमेल आईडी पर दोस्तों आप अपनी सभी जो फोटोज़ है वो Google photos के अंदर सेव करना चाहते हैं, ठीक है। और याद रखना वो ईमेल आईडी जो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे उसका पासवर्ड आपको हमेशा याद रखना है, समझ रहे हो, क्योंकि उसी पासवर्ड और ईमेल आईडी से ही आप किसी भी फ़ोन में लॉगिन करेंगे तो आपका Google photos के अंदर जो भी फोटोज़ रहेगा ना वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिया है फोटोज सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर देखने को मिल जाता है बैकअप, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और ये दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑफ होता है, यानी कि आपने यहाँ से बंद कर रखा है, तो कोई भी फोटोज़ यहाँ पर आएगा ही नहीं, ठीक है। तो इसे दोस्तों आपको क्या कर लेना है, यहाँ से ऑन करना है। अब इसे ऑन करके आपको छोड़ नहीं देना है, अभी आपको कई सेटिंग करने हैं, नहीं तो आपका पूरा इंटरनेट डाटा भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जैसे आप इसे ऑन करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे जो फोटोज़ है दोस्तों, वैसे तो Google photos के अंदर अपलोड होना शुरू हो जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं। जो फोटोज़ है 10 फोटोज़ बचे हैं, 9 फोटोज़ बचे हैं, जो सभी फोटोज़ है मेरे वो Google photos के अंदर आने शुरू हो गए हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको तीन सेटिंग भी करना है। तीन सेटिंग में सबसे पहला जो सेटिंग है वह है दोस्तों बैकअप क्वालिटी। यहाँ पर आपको क्वालिटी सेलेक्ट करना है, जो फोटोज़ आप यहाँ पर अपलोड कर रहे हैं वो किस क्वालिटी में यहाँ पर आने चाहिए।
ओरिजिनल क्वालिटी में, स्टोरेज सेवर या फिर एक्सप्रेस। तो यहाँ पर आपको ओरिजिनल पर ही सेट रखना है, ठीक है, इसे चेंज नहीं करना है। उसके बाद मोबाइल डाटा आता है तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो ये आपका अनलिमिटेड पर सेट मिलेगा, तो आपको इसे जो है 30 एमबी पर सेट करना है, जो कि मैंने पहले से ही सेट कर रखा था, आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्योंकि अनलिमिटेड पर अगर आप इसे सेट कर देते हैं तो आपके फ़ोन का पूरा इंटरनेट डाटा खत्म हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको इसे 30 एमबी पर सेट करके रखना है। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक करना है और यहाँ पर लास्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पर डिवाइस फोल्डर देखने को मिलता है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों सभी फोल्डर आपको देखने को मिल जाते हैं, जिस जिस फोल्डर में आपका फोटो या फिर वीडियो है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेलेक्ट करना होगा कौन-कौन से फोल्डर की फोटोज और वीडियोस को आप Google photos के अंदर सेव रखना चाहते हैं, ठीक है। अलग-अलग यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको फोल्डर देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आप अगर कैमरे की जो फोटोज़ है उसे अपने Google photos के अंदर मतलब सेव रखना चाहते हैं तो अपना डिवाइस का जो नाम वाला फोल्डर होगा उसे आपको यहाँ से ऑन कर देना है। अगर Instagram की वीडियोस को भी आप रखना चाहते हैं तो Instagram का भी ऑप्शन दिया हुआ है। जो फोटोज़ आपने डाउनलोड किया उसे भी आप सेव करना चाहते हैं तो उसे भी आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं अपने डिवाइस वाला ही इसी फोटो यहाँ पर अपलोड करना चाहता हूँ तो मैं इसे ही ऑन करता हूँ। अगर आप सभी का करना चाहते हैं तो यहाँ पर सभी को ऑन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे आपके जो सभी फोटोज और वीडियोस है जो फोल्डर आपने सेलेक्ट किया है वहाँ का दोस्तों यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे तो हमारे फ़ोन के तीन वीडियोज़ हैं जो Google photos के अंदर अपलोड हो रहा है और बहुत से जो फोटोज़ है वो यहाँ पर ऑलरेडी जो है अपलोड हो चुका है। देख रहे हो यहाँ पर ये फिलहाल जो है अपलोड हो रहा है, उसके बाद ये दोनों होंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये पहला तरीका हो गया जिससे दोस्तों आप अपनी फोटोज़ वीडियोस को Google photos के अंदर सेव कर सकते हैं। अब मैं आपको जो है दूसरा तरीका बताता हूँ, ठीक है, जिसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ से होम पेज पर आ जाना है। अब आपको सीधे अपने फ़ोन का जो गैलरी होता है इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद कौन-कौन सी फोटोज़ दोस्तों आप Google photos के अंदर सेव करना चाहते हैं उसे दोस्तों आप यहाँ से मतलब कि सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, इस प्रकार से आप जो है सेलेक्ट कर लीजिए कौन-कौन सी फोटोज़ को आप Google photos में सेव करना चाहते हैं। उसके बाद नीचे आपको सेंड का बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्लाइड करना है इस प्रकार से और यहाँ पर आपको देखना है Google photos ऐप कहाँ पर है। आप यहाँ पर देख लीजिए अपलोड टू फोटोज़ आ रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वही ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है जो ईमेल आईडी पर आपने फोटोज़ वीडियोज़ को अपलोड किया है। उसके बाद दोस्तों आपको अपलोड के ऊपर क्लिक कर देना है और दोस्तों आपका जो फोटोज़ है वो Google photos ऐप के अंदर अपलोड होना शुरू हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा तरीका है जिससे दोस्तों आप अपनी फ़ोटोज़ को Google photos ऐप के अंदर जो है सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने चार फोटोज़ आपके सामने जो है Google photos के अंदर सेव कर दिया है, वो आप यहाँ पर खुद भी देख सकते हैं। देख रहे हो फोटो आपके सामने आ चुका है, ठीक है।
तो ये काफ़ी आसान तरीका है। अब इससे दोस्तों होगा क्या, जो भी आपने फोटोज़ यहाँ पर सेव किया है ना, ये आपकी इस ईमेल आईडी पर सेव हो जाएगा। और दोस्तों आप इसे किसी भी फ़ोन में लॉगिन करेंगे तो आपकी ये सभी फ़ोटोज़ आपको मिल जाएगा। आपका फ़ोन फॉर्मेट हो जाए, टूट जाए, फूट जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका फ़ोटो यहाँ पर हमेशा के लिए सेव रहेगा। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना।